अंदेश के एक गाव में एक धनी ब्राहमन रहता था। उसके तीन कुत्र थे। एक बार ब्राहमन ने एक यग्य करना चाहा। उसके लिए एक कच्छुए की जरूरत हुई। उसने तीनों भाईयों को कच्छुआ लाने को कहा। वे तीनों समुद्र पर पहुँचे। वहां मैं श्याया चलूं, सो मैं नहीं ले जाओंगा। वे तीनों इस बहस में पढ़ गए कि उनमें कौन बढ़कर है। जब वे आपस में इसका फैसला न कर सके तो राजा के पास पहुँचे। राजा ने कहा, आप लोग रुकें। मैं तीनों की अलग-अलग जाँच करूँगा। इसके बाद राजा ने बढ़िया भोजन तयार कराया और तीनों खाने बैठे। सबसे बढ़े ने कहा, मैं खाना नहीं खाऊंगा। इसमें मुर्दे की गंधा आती है। वो उटकर चला, राजा ने पता लगाया तो मालूम हुआ कि वो भोजन शम्शान के पास के खेट का बना था। राजा ने कहा, तुम सच्मुच भोजन चंध हो, तुम है भोजन की पहचान है। राज की समय राजा ने एक सुन्दर वेश्या को मजले भाई की पास ब्रिजा। जो ही वो वह वहां पहुची की मजले भाई ने कहा, इसे हटाओ यहां से। इसके शरीर से बकरी का दूद की गंधा आती है। राजा ने ये सुनकर पता लगाया तो मालूम हुआ कि वह वेश्या बच्पन में बकरी की दूद पर पली थी। राजा बड़ा खुश हुआ और बोला, तुम सच्मुच नारी चंध हो। इसके बाद उसने तीसरे भाई को सोने के लिए साथ गैदों का पलंग दिया। जैसे ही वह उस पर लेटा की एकदम चीत कर उट बैठा। लोगों ने देखा, उसकी पीट पर एक लाल रेखा खीची थी। राजा को खबर मिली तो उसने बिचोने को दिखवाया, साथ गैदों के नीचे उसने एक बाल निकला, उसी से उसकी पीट पर लाल लकीर हो गए थी। राजा को बड़ा च्रच हुआ उसने तीनों को एक एक लाख शर्फियां दी। अब वे तीनों कच्छुए को ले जाना भूम गए, वही आनन से रहने लगे। इतना कहकर बेताल बोला, हे राजा, तुम बताओ, उन तीनों में से बढ़कर कौन था। राजा ने कहा, मेरे विचार से सबसे बढ़कर शैया चन था, क्योंकि उसकी पीट पर बाल का निशान दिखाई दिया और ढूंडने पर बिस्तर में बाल पाया भी गया। बाकी दो के बारे में तो ये कहा जा सकता है कि उन्होंने किसी से पूछ कर जान लिया होगा। इतना सुनते ही बेतार फिर फिर पर जा लटका। राजा लोटकर वहां गया और उसे लेकर लोटा तो उसने ये कहानी कही।